Hello everyone, welcome to Shubham Bhakat YouTube channel. मैं हूं शुभम और इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में। IIT Kanpur SURGE Summer Internship Program 2021 का एप्लीकेशंस जो है स्टार्ट हो चुका है। इसको अप्लाई कर सकते हैं फरवरी महीने को 22 तारीख तक और इसमें स्टाइपेंड आपको जो है 12,500 तक मिल सकता है। और इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशंस क्या है मैं बताऊंगा, साथ ही साथ अप्लाई कैसे कर सकते हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशंस बेसिकली आप अगर IIT Kanpur से हैं तो एप्लीकेशंस कर सकते हैं, अगर कोई दूसरे कॉलेज से भी हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। तो क्या है पीजी पे या आप अंडर ग्रेजुएट पे हैं, मैं सबके बारे में बताऊंगा। और इसका आपका जो इस टाइमिंग है ये चलेगा 14 जून से लेकर अगस्त महीने को 22 तारीख तक चलेगा, ठीक है। और इसमें जो Funding SURGE इंटर्नशिप है, जो stipend working under the funding the SURGE only IIT, IIT Kanpur का जो भी students हैं उनको सिर्फ स्टाइपेंड मिलेगा 12,500 एक, एक आठ हफ्ते के लिए, ठीक है। अगर कोई दूसरे इंस्टीट्यूशंस हैं तो आपको this will be provide the opportunity students to work the project which the funded the faculty member of IIT Kanpur। में आपको Funding तो नहीं दिया जाएगा, मीन्स आपको तो Funding नहीं, मतलब कोई भी स्टाइपेंड नहीं दिया जाएगा, लेकिन आप काफ़ी कुछ सीख पाइएगा, ठीक है। तो क्या कुछ डॉक्यूमेंट्स लगेगा आप जब एडमिशन करने जाइएगा उसके बारे में पहले बता देता हूँ। तो उससे पहले आप जो है इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देख लीजिए। Eligibility criteria B Tech, B E, B E arts, B S third year complete होना चाहिए। अगर 5 ईयर का डिग्री कर रहे हैं तो थर्ड ईयर कंप्लीट होना चाहिए, फोर्थ ईयर कंप्लीट होना चाहिए। अगर B S C B A degree कर रहे हैं तो सेकेंड ईयर आपको कंप्लीट होना चाहिए। एम एस सी कर रहे हैं तो सेकेंड ईयर कम-, सेकेंड ईयर में आपको फर्स्ट ईयर कंप्लीट होना चाहिए, ठीक है। और इसमें क्या कुछ डॉक्यूमेंट्स लगेगा, आपको रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ लगेगा जे पी ई जी फॉर्मेट में वन एम बी के अंदर, और सिंगल फाइल फॉर्मेट में मोर देन थ्री एम बी से, single file P D F format not more than three M B. और रिसर्च प्रपोजल जो भी है आपको 500 वर्ड से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, करंट ट्रांसक्रिप्ट, और साथ ही साथ आपका रिकमेंडेशन लेटर, कोई भी जब भी जो भी फैकल्टी सब पढ़ते हैं तो हेड जो रहेंगे उनके पास एक रिकमेंडेशन लेटर आपको लेना होगा, ठीक है। उसका साइज जो एक एम बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। उसके बाद P D F format not more than one M B. और साथ ही साथ यहाँ बताया गया है आपको जो भी बताया गया है उससे ज़्यादा कुछ नहीं होना चाहिए, मीन्स बेसिकली जो भी आपको लेंथ बताया गया है। और इसका एप्लीकेशन फ़ी पेमेंट कर सकते हैं आप, आप 500 रुपये इसका फ़ी पेमेंट है, आप एस बी आई के थ्रू कर सकते हैं, बताया गया है। Only for non IIT Kanpur students के लिए। अगर आप IIT Kanpur से हैं तो कोई एप्लीकेशन फ़ी नहीं लगेगा। लास्ट डेट है इसका 22 फरवरी को। क्लिक हेयर पे आप जब भी क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने कैसा इंटरफेस आएगा। मैं इसको पहले समराइज़ कर देता हूँ आपको। सबसे पहले आप मैंने बताया कि कुछ एजुकेशन आपका अंडर ग्रेजुएट कोर्स में भी है, पीजी पे है, सभी इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से है और, और भी कई सारे बैकग्राउंड से है, ठीक है। तो आप अगर IIT के students हैं तो आपको कोई फ़ी पेमेंट नहीं करना होगा। अगर आप IIT students को कोई फ़ी नहीं पे करना, अगर नॉन IIT students हैं तो पाँच सौ फ़ी पे करना होगा। और ये आपका सिलेक्शन होगा बेसिकली आपका प्रपोजल और भी जो भी आप दीजिएगा, ठीक है। तो अभी आप फॉर्म फिलअप कर दीजिए, उसके बाद जो भी स्टेप जो भी होगा वो देखा जाएगा। आप आपके हाथ में सिर्फ फॉर्म फिलअप करना है और आपका जो भी फॉर्म फिलअप कीजिएगा, जो भी आपके पास लेटर रिकमेंडेशन है, जो भी स्किल है उसको अच्छे से अच्छे से मेंशन करना, तो ज़्यादा चांसेस रहेगा कि आपका इंटर्नशिप में आपका सिलेक्शन हो जाए, ठीक है। तो इससे पहले कई सारे इंटर्नशिप का मैंने डाला था वीडियोस, तो काफ़ी अच्छा लगा था आप लोगों को। और किसी और टॉपिक वीडियो चाहते हैं वो भी बताइएगा। तो सबसे पहले देखिए आपको रजिस्टर करना होगा। रजिस्टर करने के लिए सबसे पहले आपका नाम, अपना email ID, mobile number, password, confirm password, और उसके बाद IIT से आप हैं कानपुर से या नॉन IIT Kanpur से, ठीक है। तो उसके बाद लॉगिन करने के बाद आपको रजिस्टर करना होगा। रजिस्टर करने के बाद आपको जैसे आपका पर्सनल डिटेल्स पूछा जाएगा, उसके बाद एजुकेशन क्वालिफिकेशन, क्या कुछ एक्सपीरियंस है, और जो भी डॉक्यूमेंट्स मैंने बताया सबको आपको अपलोड करना होगा, उसको क्रॉस वेरीफाई कर लीजिएगा और उसके बाद सबमिट कर दीजिएगा और फिर पेमेंट कर दीजिएगा तो हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा, ठीक है। और इसी के साथ जो है समाप्त करते हैं, फिर से मिलते हैं नए वीडियो में। किसी और टॉपिक वीडियो चाहिए भी बताइएगा, और समझने में दिक्कत हो तो वो भी मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं, मैं आप लोगों को आंसर दे दूँगा। इसी के साथ जो वीडियो समाप्त करते हैं, फिर से मिलते हैं नए वीडियो में। Thank you so much for watching, have a great day.